दोस्तों, अगर आप bpsc fao की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमने कोर्स बनाए हुए हैं जिसमें आपको वीडियो कोर्स के अलावा प्रिंटेड नोट्स, टेस्ट सीरीज और पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। तो अगर आपको हमारे फुल कोर्स को एक्सेस करना है तो आप हमारी APPLICATION, अ, महाविद्या ECONOMICS SCHOOL को जरूर डाउनलोड कर लें, जहां पर आपको ये सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल होंगे। तो इसी कोर्सेज में हम आपको पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करा रहे हैं। तो जो कि 2022 bpsc के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था, क्वेश्चन नंबर 3 है, जिसको मैं आपको पढ़ रहा हूँ। कोर्स हमारा हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, इसलिए आपको ये वीडियो आपको इंग्लिश में भी मिलेगी। तो आईएस तंत्र के अनुसार निम्न, निम्नलिखित का उत्तर दीजिए। देखिए आईएस ये थोड़ा सा, अ, आपको कुछ उत्तर देने, निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। पहला है ब्याज दर के साथ, ब्याज दर के साथ अर्थ की मांग और निवेश संबंध के व्युत्पन्न करें। यानी कि हमें सबसे पहले बताना है, ये वाला आंसर हम आपको सबसे पहले बता रहे हैं, इस वाले का आंसर सबसे पहले आपको क्या बताना है, ब्याज दर का, ब्याज की दर का और मुद्रा की मांग का, मुद्रा की मांग का संबंध आपको बताना है। दूसरा आपको बताना है ब्याज की दर का और निवेश मांग का। ये आपको एक्सप्लेन करना है, अच्छी तरीके से समझना है। तो दोस्तों इसके लिए हमने कुछ पीडीएफ नोट्स भी बनाए हुए हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए ये इसका सॉल्यूशन है। सबसे पहले आपको बताना है मुद्रा की मांग क्या है। मुद्रा की मांग का मतलब होता है वास्तविक शेष की मांग। मुद्रा की मांग का मतलब वास्तविक शेष की मांग का मतलब है, देखिए दो तरीके की मुद्रा की मांग हो सकती है। मुद्रा की मांग, मुद्रा की मांग एक होती है नामित, एक होती है वास्तविक। वास्तविक मुद्रा की मांग का मतलब है क्रय शक्ति, यानी कि जब हम ऐसे लिखते हैं कि मनी इक्वल टू एमडी, तो इसका मतलब हम वास्तविक मुद्रा की मांग कर रहे हैं। वास्तविक मुद्रा की मांग का मतलब है कि आप उस पैसे से कितनी वस्तुओं और सेवाओं को खरीद सकते हो, यानी कि अगर आपकी परचेजिंग पावर कितनी है हम उसकी बात करते हैं। तो यहां पे मुद्रा की मांग का मतलब वास्तविक शेष की मांग से है, ना कि मौद्रिक मांग से। इसीलिए इसको वास्तविक शेष की मांग भी कहते हैं। और मुद्रा की मांग दो बातों पर निर्भर करती है, आप समझ लीजिए। एक होता है के वाई माइनस एच आई, इन दो बातों पर निर्भर करती है। मनी डिमांड निर्भर करती है, के के का मतलब होता है आय का वह अनुपात जिसे लोग नगद रखना चाहते हैं, और वाई का मतलब आय से है। एच का मतलब होता है मुद्रा की मांग का ब्याज के दर संवेदनशीलता, यानी कि मुद्रा की मांग ब्याज दर से कितनी संवेदनशील है। और आई का मतलब होता है ब्याज की दर। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मुद्रा की जो मांग है वो दो बातों पर डिपेंड करती है, एक तो है वाई पर और दूसरा है आई पर। वाई पे पॉजिटिव रिलेशन है और आई से नेगेटिव रिलेटेड है। लेकिन क्वेश्चन में क्योंकि हमसे क्वेश्चन ये पूछा गया है, उसमें पूछा गया है ब्याज की दर का मुद्रा की मांग से संबंध, इसलिए अब हमारा जो फोकस रहेगा वो ब्याज की दर और मुद्रा की मांग पे रहेगा, बाकी की चीजों पे नहीं रहेगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं यहां पे डिलीट कर देता हूं इसको। जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारा फॉर्मूला होता है K equal to K Y minus H I equal to money demand. यानी कि ये जो एच है ये बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है। एच का मतलब है निवेश की संवेदनशीलता। तो निवेश की संवेदनशीलता पॉजिटिव भी हो सकती है, एच जीरो भी हो सकता है, और एच जो है वो आप एक कह सकते हो इंफिनिटी भी हो सकता है। यानी कि एच जो है अगर वो जीरो है, एच जीरो है, एच सॉरी एच पहले मोर देन जीरो ले लेते हैं। एच मोर देन जीरो का मतलब ये हुआ, जैसे मान लीजिए अगर मैं यहां पे लिख देता हूं मनी डिमांड, ठीक है जी, अगर हमारा, और क्योंकि ये नेगेटिव रिलेटेड है, इसका मतलब एच जितना ज्यादा होगा, एच ज्यादा होगा, इसका मतलब निवेश संवेदनशील ज्यादा है, निवेश अधिक संवेदनशील है, अधिक संवेदनशील है। इसका मतलब ये हुआ, जब एच ज्यादा का मतलब निवेश अधिक संवेदनशील का मतलब है कि इंटरेस्ट रेट में थोड़ी सी भी कमी जो निवेश है उसमें बहुत ज्यादा, सॉरी मनी की डिमांड में, मैं यहां पे थोड़ा सा गलत बोल गया, एक मिनट मैं थोड़ा सा ठीक कर देता हूं इसको। देखिए मैं थोड़ा सा गलत बोल गया, आप ठीक कर देते हैं इसको। एच मोर देन जीरो, अब हम ये मान लेते हैं कि एच हाई है। एच हाई का मतलब है कि जो हमारी मुद्रा की मांग है वो ब्याज दर से बहुत अधिक संवेदनशील है, यानी कि ब्याज दर में थोड़ी सी भी कमी मुद्रा की मांग में बहुत ज्यादा परिवर्तन लेकर आएगी। यानी कि ब्याज की दर तथा मुद्रा की मांग में विपरीत संबंध होता है, ये तो बात क्लियर है, क्योंकि ब्याज की दर ऊंची होगी तो मुद्रा को नगद रखने की जो कॉस्ट है वो ज्यादा होगी। भाई एक बात समझ लो, अगर बैंक मुझे ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे करेगा तो डेफिनेटली मैं कम पैसा मुद्रा की मांग करूंगा, वास्तविक से इसकी मांग मेरी कम होगी। एच मोर देन जीरो जो दर्शाता है कि ऊंची ब्याज दर मुद्रा की नगद रखने की अवसर लागत ऊंची होती है, जिसके कारण ऊंची ब्याज दर पर लोग नगद मुद्रा की मांग कम कर, करते हैं। यानी कि एच हम का अगर पॉजिटिव है तो मुद्रा की मांग इस तरीके की होगी। ये मुद्रा की मांग का डायग्राम है जो बताता है कि जो हमारी ब्याज की दर है, ब्याज की दर है और मुद्रा की मांग में, आप वास्तविक से इसकी मांग भी कह सकते हो इसको, विपरीत संबंध है।
ठीक है जी। अगर मान लीजिए एच जीरो है, एच जीरो का मतलब है, अगर हमारी एच जीरो है तो इसका मतलब है कि मुद्रा की मांग का कर्व इस तरीके का बनेगा, एच जीरो। इसका मतलब यह हुआ कि मुद्रा की मांग ब्याज दर से बिल्कुल भी संवेदनशील नहीं है, यानी कि ब्याज की दर कितनी भी हो, ब्याज की दर कितनी भी हो, लेकिन जो मुद्रा की मांग है उसमें किसी भी तरीके का परिवर्तन नहीं होगा। ऐसा मानना था क्लासिकल मॉडल का। क्लासिकल अर्थशास्त्रियों का मानना था कि मुद्रा का कार्य केवल और केवल विनिमय का माध्यम है, क्योंकि मुद्रा का कार्य केवल विनिमय का माध्यम है, इसलिए ब्याज दर का कोई असर नहीं पड़ता कि हम, हम विनिमय करेंगे, चाहे ब्याज दर ऊंची हो तो भी करेंगे, नहीं हो तो भी करेंगे। इसीलिए क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने इस तरीके का मुद्रा का मांग माना। यानी कि आपको तीन डायग्राम बनाने होंगे। सबसे पहले आपको यह बनाना होगा जिसमें आपको बताना होगा कि नेगेटिव संबंध है, दूसरा आपको बताना होगा कि इस तरीके का डायग्राम भी पॉसिबल है, और ऐसा तब होता है जब मुद्रा की मांग बिल्कुल भी संवेदनशील नहीं होती। और केन्जियन ने माना था कि बहुत अत्यंत संवेदनशील होती है मुद्रा की मांग ब्याज दर से, यानी कि एक तरीके से क्षितिजाकार रूप ले लेती है मुद्रा की मांग वक्र इस तरीके का। तो आपको तीनों ही डायग्राम के बारे में आपको बताना है। ये तब होता है जब एच इंफिनिटी होता है मुद्रा की मांग का कर्व, यानी कि यदि मुद्रा की मांग ब्याज दर से अत्यधिक लोचशील है तब मुद्रा की मांग वक्र क्षितिजाकार इस तरीके का होगा। केन्जी ने अपनी पुस्तक general theory of employment interest and money में तरलता जाल की अवधारणा प्रस्तुत की। बच्चों तरलता जाल के ऊपर हमने अलग से वीडियो बना रखी है, आप हमारे कोर्स के अंदर इसको देख सकते हो। तरलता जाल उस स्थिति को बताने की कोशिश करता है जब ब्याज की दर इतनी नीची हो जाती है या और बॉन्ड की कीमत इतनी ऊंची हो जाती है कि व्यक्ति अपनी समस्त पैसे को नगद रखने की कोशिश करता है। यानी कि इस स्थिति में जब ऑलरेडी ब्याज की दर बहुत नीची हो चुकी है, लोगों ने अपना समस्त पैसे को नगद रखा हुआ है, इस केस में ब्याज की दर में थोड़ी सी भी वृद्धि मुद्रा की मांग को अत्यधिक संवेदनशील हो जाएगी और इस तरीके का डायग्राम बनेगा। तो इसका आंसर बच्चों मैं आपको रिपीट कर देता हूं। अगर आपसे मुद्रा की मांग, ब्याज की दर और मुद्रा की मांग में संबंध पूछा जाएगा तो आपको तीन डायग्राम बनाने पड़ेंगे। एक नेगेटिव बनाना पड़ेगा, ऐसा बताना पड़ेगा और ऐसा बनाना पड़ेगा, और आपको तीनों परिस्थितियों में किस किस परिस्थिति में मुद्रा की मांग का और ब्याज की दर का क्या क्या संबंध है इसे डिटेल में एक्सप्लेन करना ही होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ब्याज की दर और निवेश मांग में क्या संबंध है, ब्याज की दर में और निवेश की मांग में क्या संबंध है। देखिए इसको भी आप समझ लीजिए, मैं आपको यहां पे बता देता हूं, यहां पे हमने ऑलरेडी बताया हुआ है। देखिए ब्याज की दर और निवेश की मांग में विपरीत संबंध होता है, क्योंकि जब हम निवेश करते हैं तो आमतौर पर पैसे को उधार लेके करते हैं, तो जितना ज्यादा ब्याज की दर होगी आपको निवेश करने की जो कॉस्ट है, जो लागत है, उतनी ही ज्यादा आएगी और आप कम निवेश करोगे, यानी कि जितना ऊंचा ब्याज की दर होगी निवेश उतना ही कम होगा। इसके अलावा बच्चों ये हमें याद रखना है, देखिए निवेश की बात हम बात करें तो आई का फार्मूला होता है I equal to I bar minus A I. इसका मतलब होता है स्वचालित निवेश से, तो इसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
और ये होती है ब्याज की दर। ये साइन बता रहा है कि ब्याज की दर में और आई में ऋणात्मक संबंध है, और ये जो ए है, ये वाला ए, ये है निवेश की संवेदनशीलता, निवेश की संवेदनशीलता। तो अगर ए ज्यादा होगा, ए ज्यादा होगा तो इसका मतलब है कि ब्याज की दर में, ब्याज की दर में थोड़ी सी भी कमी निवेश मांग में अधिक परिवर्तन लाएगी, अधिक वृद्धि लाएगी। इसका मतलब यह हुआ कि हमारा जो निवेश वक्र बनेगा वो चपटा बनेगा, ऐसा जो बता रहा है कि ब्याज की दर में थोड़ी सी भी वृद्धि निवेश की मांग में ज्यादा परिवर्तन लेकर आएगी। और इसी तरीके से अगर ए की वैल्यू कम है, जैसे कि यहां पे बता रखा है ए की वैल्यू कम है, तो इसका मतलब है कि निवेश की मांग में कम चपटा होगा, तीव्र ढाल का होगा इस तरीके का, जो दर्शाता है कि अगर थोड़ी सी भी, अगर बहुत अधिक वृद्धि की जाएगी निवेश में, ब्याज दर में, ब्याज दर में अगर बहुत अधिक वृद्धि की जाएगी तो निवेश में थोड़ी सी ही कमी हो देखने को मिलेगी। तो बच्चों इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा कंसेप्ट कंप्लीट होता है। बेसिकली आपको जो समझाना था वो आपको ये समझाना है कि ब्याज की दर में और निवेश में क्या संबंध है। तो आप बताना कि ब्याज की दर में और निवेश में विपरीत संबंध है। सबसे पहले आप ये बताना विपरीत संबंध होता है, ठीक है जी। तो ये निवेश मांग वक्र किस तरीके से डेरिवेट की आपको समझा के दिखाना है। उसके बाद आपको बताना कि जो निवेश वक्र है उसका जो ढाल है वो डिपेंड करता है ए पर, यानी कि निवेश की संवेदनशीलता पर ब्याज की दर से। अगर ए ज्यादा हुआ तो ढाल जो है वो चपटा होगा, और अगर ए कम है तो वो स्टीपर, स्टीपर होगा, यानी कि तीव्र ढाल का होगा। तो इस तरीके से अगर आप इसको समझाते हो तो आपको पूरा का पूरा जो आंसर है वो आपको मिलेगा, पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे। आगे बच्चों ये दो क्वेश्चन और हमारे को करने हैं, जिसमें निवेश, सॉरी ये वाला राष्ट्रीय व्यय और गुणक तथा कर के बीच में संबंध, ये वाला क्वेश्चन जो है वो हमारे आपको हमारी APPLICATION के अंदर मिलेगा। साथ ही साथ ये क्वेश्चन भी पूछा गया है किस स्थिति में और क्यों राजस्व नीति आय स्तर को बढ़ाने से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण प्रभावित होती है। तो इसका आंसर भी दोस्तों हमारी APPLICATION के अंदर आपको मिलेगा। बेसिकली मैं आपको बता देता हूं कि इसके अंदर आपको राजकोषीय नीति की प्रभावशीलता के बारे में डिस्कस करना है और इसके अंदर आपको व्यय गुणक और कर गुणक के बीच किस तरीके से डेरिवेट होता है, किस तरीके से रिलेशन निकलता है, वो आपको एक्सप्लेन करना है। तो डिटेल वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारी APPLICATION आप डाउनलोड जरूर कर लें, महाविद्या economics school. वहां पर आपको बिल्कुल सिस्टमेटिकल तरीके से पूरी की पूरी वीडियो जो है वो आपको मिलेगी। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि कम से कम आपको यह समझ में आ गया होगा कि I S L M के माध्यम से ब्याज की दर में और मुद्रा की मांग में क्या संबंध है और ब्याज की दर में और निवेश वक्र में क्या संबंध है, ये आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।